भाइयों, मैं Lovedeep Singh स्वागत करता हूं आपका हमारे YouTube channel Farming Culture पर। तो आज की इस वीडियो में किसान भाइयों हम लोग बात करेंगे गन्ने की वैरायटी ग्यारह जीरो बयासी और वी सी एफ जीरो पाँच सौ सत्रह, इन दोनों का रिजल्ट जो है दो महीने के बाद हमारे खेतों पे किस तरीके का आ रहा है, तो उसी के बारे में आज की इस वीडियो में जानकारी देंगे। आपको ये बताएंगे कि दोनों ही वैरायटियों की क्या-क्या खासियतें हैं, दोनों ही वैरायटियों में क्या अंतर है और रोगों की अभी दोनों ही वैरायटियों में क्या स्थिति जो है अभी तक हमें दो महीनों में क्या इनका रिजल्ट जो है किस प्रकार का देखने को मिल रहा है, उसी के बारे में आपको ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी देने की कोशिश करेंगे। किसान भाइयों, इधर जो आप वैरायटी देख पा रहे हैं ये है वी सी एफ जीरो पाँच सौ सत्रह और इस लाइन से इस यहाँ से जो इधर है वो ग्यारह जीरो बयासी है और सी ओ ग्यारह जीरो बयासी। और इसकी अगर बुआई की बात की जाए तो बीस अप्रैल को हमने इन इसको जो है खेत में ट्रांसप्लांट किया था। इससे पहले हमने इसकी नर्सरी बनाई थी। तो दोनों ही जो वैरायटियाँ हैं वो एक ही दिन खेत में ट्रांसप्लांट की गई थी। अगर बुआई विधि की बात की जाए तो चार फीट पे बोया गया, यानी अड़तालीस इंच पे सिंगल लाइन से ये गन्ना बोया गया है। और पौधे से पौधे की दूरी की अगर बात करें तो वो डेढ़ फीट थी, यानी कि लगभग पंद्रह इंच जो है इसकी दूरी जो है पौधे से पौधे की थी। दोनों ही वैरायटी की अगर बात करें तो बहुत ही अच्छी ग्रोथ जो है अभी तक चल रही है। देख पाएंगे कि गन्ने का कलर जो है वो काफ़ी अच्छा अभी तक बना हुआ है, हरा गाढ़े हरे कलर की इसकी पत्तियां जो हैं वो देखने को मिल जाएंगी। देख सकते हैं ये ग्यारह जीरो बयासी का रिजल्ट है। काफ़ी अच्छी पत्ती है, पत्ती का आकार देख सकते हैं, काफ़ी चौड़ाई वाली पत्ती है। जितनी ज़्यादा चौड़ी पत्ती होगी उतना ही ज़्यादा ये ग्रोथ जो है पौधे की अच्छी चलेगी। ये एक ख़ास बात देखने को मिलती है क्योंकि फोटोसेंस अच्छी करता है। जितनी चौड़ी पत्ती होगी उतने ज़्यादा अच्छी फोटोसेंस करने की क्षमता जो है उसमें देखने को मिलती है। और वहीं वी सी एफ पाँच सौ सत्रह की बात की जाए तो इसकी पत्ती का साइज़ जो है वो भी काफ़ी अच्छा है और कलर की अगर बात की जाए तो वो भी अभी तक काफ़ी अच्छा कलर बना हुआ है। इसमें दोनों ही वैरायटियों में जो है एक खाद का अभी तक इस्तेमाल किया गया है, यूरिया प्लस सागरिका और सल्फ़र का। और दो महीने का बाद का ये रिजल्ट है। अगर पत्तियों की बात करें थोड़ी सी, अगर मैं डिफरेंस यहाँ पे बताऊँ, अंतर बताऊँ दोनों वैरायटियों का अभी तक, तो ये देख सकते हैं ये है वी सी पाँच सौ सत्रह। इसकी जो पत्तियाँ यानी कि इसके जो लीफ शेप है वो सीधा स्ट्रेट रहता है, यानी इसकी जो पत्तियाँ हैं वो सीधी खड़ी रहती हैं। और वहीं पे ये ग्यारह जीरो बयासी है, इसकी पत्तियाँ जो हैं वो नीचे से नीचे को झुकी रहती हैं, अम्ब्रेला टाइप से देख सकते हैं कि नीचे को जो है झुकी रहती हैं। ये ये इतना डिफरेंस देखने को मिलता है दोनों ही वैरायटियों में अभी तक। तो यहीं आप ये देख सकते हैं वी सी पाँच सौ सत्रह, इसकी जो पत्तियां हैं वो स्ट्रेट रहती हैं और लेकिन ये है ये अम्ब्रेला टाइप से नीचे को झुकी रहती हैं। लेकिन दोनों का रिजल्ट अभी तक बहुत अच्छा है, ग्रोथ काफ़ी अच्छी चल रही है। और कलरों का फटाव की अगर बात की जाए तो काफ़ी अच्छी जो है फटाव हो रहा है। अभी स्टार्ट हुआ है, थोड़ा सा लेट हो रहा है, लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं कि फटाव जो है वो इसमें कल्लों का काफ़ी अच्छी तरीके से हो रहा है। ये ग्यारह जीरो बयासी है, काफ़ी अच्छा फटाव जो है वो देखने को मिल रहा है। लगभग जो है पाँच से छः छः कल्ले जो हैं अभी फटाव जो है इनका देखने को मिल रहा है। लेकिन इसमें अगर कल्लों के फटाव में अगर बात की जाए तो वी सी पाँच सौ सत्तर के कल्ले थोड़े से कम मोटाई के हैं, लेकिन वहीं पे अगर बात करें हाँ वी सी पाँच सौ सत्रह की अगर बात करें तो इसके जो कल्लों का फटाव वो काफ़ी अच्छा है। कल्ले की मोटाई देख सकते हैं काफ़ी अच्छी मोटाई वाला है और यहाँ पे देख सकते हैं कि कल्लों की संख्या भी काफ़ी अच्छी है, लेकिन उसके साथ साथ उनकी मोटाई जो है वो काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। वी सी पाँच सौ सत्रह के कल्लों और जो मदर शूट है, जो मेन शूट है, उसकी मोटाई जो है वो ग्यारह जीरो बयासी के मदर शूट और कल्लों की मोटाई से थोड़ी सी ज़्यादा देखने को मिलती है। वी सी पाँच सौ सत्रह का रिजल्ट उसमें कल्लों के मामले में काफ़ी अच्छा है। दूसरी चीज़ जो है थोड़ा सा अंतर में देखने को मिलता है वो है लंबाई में, इसकी ग्रोथ में देख सकते हैं कि ये जो है ये ग्यारह जीरो बयासी है और उधर जो आप देख पा रहे हैं ये लाइन जो है ये है वी सी पाँच सौ सत्रह की। देख सकते हैं कि दोनों में काफ़ी जो है फ़र्क देखने को मिलता है लंबाई के मामले में कि उसकी एक तो स्ट्रेट पत्तियां हैं तो उसकी वजह से भी कहीं ना कहीं फ़र्क देखने को मिल रहा है, क्योंकि इसकी जो पत्तियां हैं वो झुकी हुई हैं और उसकी पत्तियां जो हैं वो स्ट्रेट खड़ी हैं, तो उस इसी वजह से उसकी जो लंबाई है वो थोड़ी ज़्यादा देखने को मिल रही है। लेकिन दोनों का ग्रोथ जो है दोनों की वो काफ़ी अच्छी चल रही है और कोई भी रोग जो है नहीं देखने को मिल रहा है। देख सकते हैं कि रोग वगैरह जो है ये ग्यारह जीरो बयासी इसमें देखने को नहीं मिल रहा है। हल्का सा इसमें जो एक ब्लैक जंग टाइप से होता है, येलो रस्ट कहते हैं जिसको, ऑरेंज रस्ट भी कहते थे, आम जंग जिसको कहते हैं, वो इसकी नीचे वाली पत्तियों में कहीं कहीं देखने को मिल रहा है। लेकिन ऊपर की पत्तियां जो हैं वो बिल्कुल स्वस्थ हैं, कोई भी इसमें दिक्कत नहीं देखने को मिल रही है। वहीं वी सी पाँच सौ सत्रह की अगर बात करें तो इसमें तो कोई भी पत्ती में कोई भी दिक्कत जो है अभी तक देखने को नहीं मिल रही। पत्तियां काफ़ी स्वस्थ हैं, हरी भरी हैं, पत्तियों का आकार भी काफ़ी अच्छा है और काफ़ी अच्छा फुटाव भी है। हालांकि काफ़ी लेट बुआई की थी, उस लिहाज से थोड़ा सा फुटाव जो है कम देखने को ज़रूर मिल सकता है, क्योंकि बीस अप्रैल के समथिंग बुआई हुई थी इसकी। तो लेकिन अभी तक का रिजल्ट की अगर बात करें तो वो काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। ये दो महीने बाद की स्थिति है, दोनों ही वैरायटियों का जो रिजल्ट है वो काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। आगे जो है हाँ, जिस प्रकार का इनका रिजल्ट जो है देखने को मिलेगा उसके बारे में भी आपको समय-समय पर हम आपको जानकारी देते रहेंगे वीडियो के माध्यम से। फ़िलहाल ये दो महीने का इनका रिजल्ट था, दो महीने का इनका अंतर था, तो इसके बारे में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो करिएगा लाइक, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी करिएगा सब्सक्राइब। धन्यवाद किसान भाइयों।